सभी के लिए नमस्कार मित्रों, जैसा कि यहां आप टॉपिक देख पा रहे हैं, आज हम बात करने वाले हैं सफाई कर्मचारी सीधी भर्ती 2023। इससे रिलेटेड सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। लगातार आप सारी जानकारी जो भी अपडेट होती है वो सब जानना चाहते हो, प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर लें, क्योंकि यहां आपको मिलेगा सब कुछ तुरंत। आज इसमें हम जानने वाले हैं कि कितने पद इसमें और बढ़ा दिए गए हैं। इसके अलावा जिन जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया है क्या उनको दोबारा से फॉर्म भरना होगा, क्योंकि आपको भी पता है कि ऑनलाइन फॉर्म पहले ही भरे जा चुके हैं, लेकिन अब दोबारा से पद बढ़ा करके इसमें दोबारा से फॉर्म शुरू किए गए हैं। किन को फॉर्म भरना है, क्या जिन्होंने भर दिया उनको दोबारा से भरना होगा, कितनी निकायों में और इसमें मतलब सीटें क्रिएट की गई हैं, कितनी सीटें बढ़ाई गई हैं, ये सारी जानकारी आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं। देखिए, हमारी भर्ती का नाम है सफाई कर्मचारी सीधी भर्ती। जो भी हमारा साथी इंटरेस्टेड है इस वीडियो को जरूर देखें और अपने दोस्तों को अवश्य शेयर करें। ये तो आपको पता है कि ये भर्ती नगरीय निकायों में होगी। नगरीय निकायों के अंतर्गत ये भर्ती होने वाली है। अब कितने निकायों में है, तो पहले मित्रों 176 निकायों के अंतर्गत ये भर्ती निकाली गई थी, ऑनलाइन फॉर्म भी भर लिए गए थे, लेकिन अब दोबारा से इसमें फॉर्म शुरू किए गए हैं। पुनः इसमें फॉर्म शुरू किए गए हैं। तो यहां पर जो 176 नगर निकाय हैं इसको बढ़ा करके अब 186 कर दिया है। अब 186 नगर निकायों के अंदर ये भर्ती होने वाली है, ठीक है। और जो फॉर्म मतलब इसमें ऑनलाइन फॉर्म भरे गए थे वो भरे गए थे तेरह हजार पच्चीस पदों पर, तेरह हजार पच्चीस पदों पर। मतलब पहले इसमें तेरह हजार पच्चीस पद थे, इनको बढ़ा दिया गया है। अब कितने पद हो चुके हैं, ठीक है, ये तो पहले थे, पहले। अब इसमें जो पद बढ़ाए गए हैं संशोधन करके वो कितने बढ़ाए हैं, तो वो बढ़ाए हैं ग्यारह हजार सात सौ बहत्तर, ग्यारह हजार सात सौ बहत्तर पद अब बढ़ा दिए गए हैं। तो अब यहां पर टोटल हम देखें तो कितने पद हो जाएंगे, देखिए सात नौ सात चार और ये चौबीस हजार सात सौ संतानवे पद हैं। इन पदों पर यह भर्ती आपकी होने वाली है। और आपको पता है पुनः आवेदन शुरू किए गए हैं, यानी पुनः आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। अब कब भरे जाएंगे ये बात आती है। पुनः आवेदन फॉर्म शुरू हो गए हैं और ये भरे जाएंगे आपके सोलह दस तेईस से चार ग्यारह तेईस तक, यानी 16 अक्टूबर से, ठीक है, 4 नवंबर तक आप ये फॉर्म भर सकते हो। पुनः फॉर्म यहां पर शुरू किए गए हैं। इसकी एक वेबसाइट है, उस वेबसाइट पर जाकर के आप ऑनलाइन फॉर्म भर पाओगे। वेबसाइट भी आप लिख सकते हैं। वेबसाइट है I S G dot लगा के लिखना है urban, U R V A N, urban लगा के डॉट राजस्थान, फिर इसके बाद में डॉट लगाना है, फिर जी ओ वी डॉट इन। ये वेबसाइट है मित्रों। इस वेबसाइट पर आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है और सारी जानकारी आपको यहां पर मिल जाएगी। अब आपको थोड़ी सी जानकारी मैं देता हूं। ऑनलाइन जो फॉर्म इसमें भरे जाएंगे वो एसएसओ के माध्यम से भरे जाएंगे, यानी एसएसओ आईडी के माध्यम से फॉर्म भरे जाएंगे। एसएसओ आईडी के माध्यम से ये फॉर्म आपके भरे जाने हैं। इसके अलावा आपको पता होगा कि ओटीआर का सिस्टम लागू हो चुका है। ओटीआर, ओटीआर का मतलब जानते होंगे आप। ओटीआर का मतलब होता है वन टाइम रजिस्ट्रेशन, यानी एक बार आपको पंजीयन कराना है, सिर्फ एक बार फीस आपको देनी है। उसके बाद में जब भी आप फॉर्म भरोगे तो आपको अलग से कोई फीस देनी नहीं पड़ेगी। तो ओटीआर आपको करना होगा, पहले रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। इसके लिए मोबाइल नंबर आपके पास हो, इसके अलावा ईमेल हो आपके पास, ठीक है ना, ये कंपलसरी है। ओटीआर करने के बाद में आप प्रिंट ले लें, फॉर्म भर लें, उसके बाद में आप उसका प्रिंट ले लेंगे, ठीक है, ये जानकारी हो गई। इसके बाद में शुल्क की बात यदि है तो शुल्क सामान्य जो कैंडिडेट हैं उनके लिए छह सौ रुपये हैं। इसके अलावा जो आरक्षित वर्ग हैं उनके लिए चार सौ रुपये हैं और जो दिव्यांगजन हैं उनके लिए चार सौ रुपये हैं। ये फिक्स फीस है, फिक्स है ये। यदि कोई अनरिजर्व है, ठीक है ना, जनरल वाले हैं जो सामान्य उसमें कैटेगरी में आते हैं, उनको छह सौ रुपये आपको एक बार देने होंगे। उसके बाद में यहां पर जो आरक्षित वर्ग हैं, जिनको आरक्षण की व्यवस्था की गई है, उनको चार सौ रुपये यहां पर दिए जाएंगे, उनको मतलब देने हैं। इसके बाद में जो दिव्यांगजन हैं, किसी भी रूप में दिव्यांगजन, विकलांग इत्यादि जो भी हैं, उनको चार सौ रुपये अदा करने होते हैं। तो इस तरह से आप यहां समझ गए कितनी आपको फीस देनी है और किस तरह से आपको फॉर्म इसमें भरना है, कितनी हमारी पोस्ट रहेंगी इसमें। अब हम इसमें बताते हैं कि इसमें जो सिलेक्शन होगा वो कैसे किया जाएगा। सिलेक्शन, तो सिलेक्शन का आधार इसमें प्रायोगिक परीक्षा होगी। पहले इसमें अलग-अलग प्रकार की बातें आ रही थी, कंफ्यूजन चल रहा था, स्पष्टता नहीं थी। तो यहां पर क्राइटेरिया रखा है चयन के लिए कि चयन किस तरह से किया जाएगा। तो चयन के लिए बता रहे हैं इसमें कि प्रायोगिक, प्रायोगिक परीक्षा होगी, मतलब इसमें प्रैक्टिकल होगा।
प्रैक्टिकल मतलब जैसे सफाई से संबंधित है तो सफाई से रिलेटेड इसमें काम करवाया जाएगा, उसको देखा जाएगा कि कितनी कुशलता है, कितनी निपुणता से, कितने अच्छे ढंग से सफाई की जाती है, वो उसमें देखी जाएगी प्रायोगिक परीक्षा के माध्यम से। इसके बाद में साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू के माध्यम से, यानी दो काम इसमें होंगे चयन के लिए, प्रायोगिक परीक्षा होगी, उसके बाद में साक्षात्कार इसमें लिया जाएगा, तब जाकर के इसमें सिलेक्शन होगा। यदि आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो जरूर आप इसमें ट्राई कर सकते हैं। आपको हमने यहां पर जो इससे रिलेटेड जानकारी थी वो यहां हमने आपको बता दी। तो इस तरह से मित्रों आप सारी बात समझ गए होंगे। इससे रिलेटेड यदि कोई आपको कंफ्यूजन है, किसी भी तरह का प्रश्न आपको पूछना है तो जरूर कमेंट में जाकर के आप सवाल कर सकते हैं। इस तरह से फ्रेंड्स यहां पर यह सारी जानकारी आप समझ गए होंगे। इसी तरह की अपडेट जानकारी से आप हमेशा अवगत रहना चाहते हो, समय-समय पर सारी जानकारी आप तक पहुंचे, इसके लिए तुरंत हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम आपको सब कुछ उपलब्ध करवाते हैं। समय पर सारी जानकारी यहां आपको मिलती रहती है। ठीक है, ऐसे ही अपडेट जानकारी फिर आपको हम लेकर आएंगे। तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखें। सबके लिए धन्यवाद। जय हिंद।